तो दोस्तों चलिए आज आपको बताने वाले हैं कि अगर आप भी ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय में बीए, बीएससी, बीकॉम में आप लोग एडमिशन लेना चाहते हैं यूजी पार्ट वन में, तो आपको कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है इसके बारे में जानकारी दूंगा। और साथ ही दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करते समय आपको किन किन बातों को ध्यान में रखना है ताकि आप लोग आगे चल के किसी भी प्रकार की समस्या ना हो। सबसे पहले नंबर, जब आप लोग ऑनलाइन अप्लाई करते हैं उस समय कोटि कोटि को ध्यान में रखिए, यानी आप S C S T candidate हैं, जनरल हैं, ओ बी सी है या जो भी है, आपको वहाँ पे ध्यान दे के और आपको फिलअप करवा लेना है। इसके साथ ही ऑनर्स पेपर जो लेंगे वो फाइनली ठीक ठाक से लीजिएगा और अब बाद में ऑनर्स पेपर चेंज नहीं होता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि ऑनलाइन अप्लाई कैसे करेंगे। खबरी सपाटा पे जाइए और इसके बाद होम पेज पे आने के बाद आपको ये पोस्ट मिलेगा, इसे ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है और आने के बाद दोस्तों यहाँ पे सारा डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन दिया गया है और साथ ही ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक यहाँ पे दिया गया है। सिंपली आपको उस पर क्लिक करके आना है और आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे जहाँ से ऑनलाइन अप्लाई करना है। चाहे तो थ्री डॉट पे क्लिक करके आप लोग डेस्कटॉप साइट कर लीजिएगा और यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म यूजी 2021 उस पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना सारा डिटेल फिलअप कर लेना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपको कोर्स सेलेक्ट करना है कि आप क्या लेना चाहते हैं और अपना आवेदक का नाम, फादर्स का नाम, इसके साथ ही यहाँ पे माता जी का नाम सेलेक्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ और आप जेंडर हैं, मेल हैं या फीमेल सेलेक्ट कीजिए, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डाल के ओटीपी सेंड कर दीजिए। ओटीपी सेंड कीजिएगा तो आपको डायरेक्ट यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर और सारा डिटेल मिल जाएगा। उसे चाहे तो आप लोग स्क्रीनशॉट कर सकते हैं या प्रिंट आउट कर सकते हैं। चलिए मैं वहाँ से सारा चीज़ कर लिया हूँ और अगला स्टेप आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि आपको कैसे लॉगिन करना है। तो इस प्रकार से आप लोग लॉगिन कर सकते हैं। आपको वहाँ पे डायरेक्ट ऑप्शन मिल जाएगा लॉगिन करने का, वहाँ से भी लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आपका आधा से ज़्यादा डिटेल आपको फिलअप वहाँ मिल जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे कोटी फिलअप करना है, तो आप एस सी एस टी है जो भी है आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद रीजन सेलेक्ट करना है, आप हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख, ईसाई, और इसके बाद आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं आपको सिलेक्ट करना है। दोस्तों अगर आपको पता है ब्लड ग्रुप तो अपना ब्लड ग्रुप दीजिए, आधार नंबर दीजिए और मोबाइल नंबर यहाँ पे फिलअप कीजिए। इसके बाद आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, शरीर में कटे फटे का निशान है उसे आप लोग दर्शाइए। और इसके बाद राष्ट्रीयता इंडियन है। इसके बाद अधिवास कहाँ के हैं, डिस्ट्रिक्ट आपको तो बिहार के हैं तो बिहार दीजिए। इसके बाद अगर आप दिव्यांग हैं तो यस कीजिए, अन्यथा नो कीजिए। सेना में कर्मी पालन है तो यस कीजिए, अन्यथा नो कीजिए। या किसी गवर्नमेंट का कर्मी है तो यस कीजिए, अन्यथा नो कीजिए। इसके बाद एनसीसी कर रहे हैं तो यस कीजिए, अन्यथा नो कर दीजिए। इसके बाद आपको नीचे आना है, आपका ईमेल आईडी स्टेट पूछेगा, आपको स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। आपका सारा डिटेल आधा से ज़्यादा फिलअप ही रहता है। इसके बाद आपको यहाँ पे अस्थाई पता देना है और अस्थाई पता में आप लोग को कैसे फिलअप करना है मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आपका वार्ड होगा, वार्ड दीजिए। इसके बाद आप लोग अपना गांव का नाम दीजिए, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट दीजिए और इसके बाद बिहार आप लोग फाइनली के सबमिट कर सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों चलिए मैं यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट पिन कोड आपको दे देना है। चलिए मैं इस सबको बाद में फिलअप करने वाला हूँ। इसके बाद यहाँ पे माता चाहे पिता का आपको मोबाइल नंबर देना पड़ेगा ही, ये आपको देना ही पड़ेगा फिलहाल में, अपना नंबर दे या पिता का। इसके बाद आपको सबमिट कर देना है। इसके बाद आपको 50 से 100 के बी का फ़ोटो अपलोड करना है। इसके साथ ही 20 से 50 के बी तक आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। इसके लिए दोस्तों आप लोग चाहे तो इमेज कंप्रेसर पे जाके आप, आप लोग साइज को कम कर सकते हैं। इसके बाद फ़ोटो अपलोड कीजिए, सारा चीज़ कीजिए, सबमिट कर दीजिए। चलिए अब चलते हैं अगले स्टेप पे। सबमिट करने के बाद आपके सामने आएगा, आपको क्वालिफिकेशन डिटेल पूछेगा। तो आप क्वालिफिकेशन डिटेल में आपको यहाँ पे बोर्ड सेलेक्ट करना पड़ता है सबसे पहले नंबर, तो आप लोग यहाँ से बोर्ड सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद आपको क्या है, यानी टेन प्लस टू में आपका क्या था ऑनर्स, वो चूज कीजिए। और इसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कुल अंक आपको दर्शाना है, ट्वेल्थ में कितने मार्क्स आए थे, आपका पासिंग ईयर क्या है, आपका रोल नंबर क्या है। इसके बाद सारा चीज़ डिटेल दर्शाने के बाद आपको कर देना है सेव एंड नेक्स्ट। और इसके बाद दोस्तों आपके पास अगला पेज ओपन होके आ जाएगा, जहाँ पे दोस्तों आपको ऑनर्स पेपर सेलेक्ट करना रहता है। तो आप लोग जो ऑनर्स लेना चाहते हैं, यहाँ पे ये बंदा कॉमर्स से है तो आप यहाँ से आर्ट या कॉमर्स ले सकते हैं, दो में जा सकते हैं। तो आपको यहाँ पे जो ऑनर्स है वही लेना चाहते हैं तो कॉमर्स लीजिए। इसके बाद आपका यहाँ पे ऑनर्स क्या रखना है, ऑनर्स सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको कुछ देर वेट करना है। यहाँ पे वेट करने के बाद आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं है। तो आप लोग यहाँ पे श्योर देख सकते हैं कि यू आर एलिजिबल, यानी इसके लिए आप लोग एलिजिबल हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, आपको कॉलेज, पांच कॉलेज चूज सकते हैं, जहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, कॉलेज नेम और सब्सिडी पेपर वन, टू और लैंग्वेज पेपर। इसके साथ ही कंपोजिशन भी पेपर है। तो सबसे पहले नंबर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, इसके बाद कॉलेज का नाम सेलेक्ट करना है। यहाँ पे चार डिस्ट्रिक्ट दिए गए हैं, मधुबनी, बेगूसराय, दरभंगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे कॉलेज का नाम सेलेक्ट कीजिए, जो भी कॉलेज में। इसके बाद आपको सब्सिडी पेपर यहाँ पे सिलेक्ट करना है, तो जो भी सब्सिडी पेपर आप लोग लेना चाहते हैं उसे यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए और सब्सिडी पेपर वन और सब्सिडी पेपर टू दोनों सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद लैंग्वेज पेपर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अगर आरबी हिंदी लेते हैं तो सौ मार्क्स का हो जाएगा और आरबी नॉन हिंदी लेते हैं तो पचास मार्क्स का होगा। तो आप लोग यहाँ पे आरबी नॉन हिंदी लीजिएगा तो ऑटोमेटिक आपको आरबी इंग्लिश ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो आगे चल के या दोस्तों आगे आपको डेस्कटॉप या पीसी में कर रहे होंगे तो वहाँ पे अपडेट मिल जाएगा, तो वहाँ पे भी आप लोग फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद सबमिट नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको पेमेंट वाले गेटवे पे ले जाया जाएगा और इसके बाद आप लोग पेमेंट गेटवे पे चले आएंगे। पेमेंट गेटवे पे आने से पहले आपको यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन मिल जाएगा। प्रिंट प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके और आप लोग अपना सारा डिटेल जो फिलअप किए हैं वो देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्टूडेंट का नाम, एप्लीकेशन नंबर, फी आपको कितना लगने वाला है, पेमेंट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद I am agree accept कीजिए और पे नाउ पे क्लिक कर दीजिए। चलिए इससे पहले आपको यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन दिया गया है, नोट दिया गया है, अगर आपका आवेदन शुल्क वापस नहीं होता है तो क्या करना है। यदि आपका भुगतान कट गया है आपके खाते से, तो आपको यहाँ पे बहत्तर घंटा रुक जाना है। इसके बाद दोस्तों आपके खाते में पैसा अपडेट कर दिया जाएगा या दोस्तों आपको प्रिंट आउट का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी आपका फॉर्म सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। तो चलिए पहले चलते हैं और प्रिंट प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे, और इसके बाद दोस्तों ये देख सकते हैं जो एडमिशन करते समय जितने भी डिटेल डाले होंगे आपको यहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद देख लीजिए, इसके बाद प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और आप इसे प्रिंट कर सकते हैं। चाहे तो आप अपने मोबाइल में या डेस्कटॉप या पीसी जहाँ ऑनलाइन कर रहे हैं वहाँ पे भी आप लोग इसे सेव कर सकते हैं। तो चलिए हम मोबाइल में ऑनलाइन कर रहे हैं तो ए फोर साइज सेलेक्ट करते हैं और इधर पीडीएफ डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है और एप्लीकेशन फॉर्म में आपका नाम जो भी है वो दे सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे LNMU के नाम से सेव कर लेता हूँ और इसके बाद आपको कर लेना है डन। ये आपके मोबाइल में जाके सेव हो जाएगा। चलिए इसके बाद दोस्तों आपको करना है पेमेंट वाले प्रोसेस को सबमिट। तो इसके लिए आपको होम बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देना। होम बटन पे क्लिक करते ही दोस्तों आप जिस गेटवे पे रहेंगे पेमेंट गेटवे पर वहाँ आइए और इसके बाद मैं I am agree और इसके बाद पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। जब आप पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने नया विंडो खुल के आता है, जहाँ पे आपको कुछ देर का समय लगता है, तो आप लोग रुक जाइए। आप चाहे तो यहाँ पे debit card, credit card, net banking, smart card जो भी है उससे आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके पास जिस प्रकार से सुविधा है, नेट बैंकिंग का सुविधा हो या क्रेडिट कार्ड का या डेबिट कार्ड का या दोस्तों पे फोन, गूगल पे, जो भी सुविधा हो उससे आप लोग ऑनलाइन यहाँ पे पेमेंट कटवा सकते हैं। अगर दोस्तों आपका पेमेंट फंस जाता है तो आपको बहत्तर घंटा वेट करना है। इसके बाद दोस्तों आपका पेमेंट जो है वो सक्सेसफुल हो जाएगा या आपके अकाउंट में रिफंड कर दिया जाएगा। तो इसके लिए आप लोग बिल्कुल ना घबराएं। आगे चल के इसके बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन आएगा आपको ज़रूर बता दिया जाएगा। सारा डिटेल फिलअप कीजिए, पे नाउ पे क्लिक कीजिए। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ देर वेट करना है। वेट करने के बाद दोस्तों आपको एक प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा, जो आप सारा डिटेल जो आप एडमिशन के समय सारा डिटेल दिए हैं वो आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों आपके फॉर्म में किसी प्रकार की गलतियाँ हो जाती है तो आपको एडिट करने का ऑप्शन अभी मिल रहा है, तो आप लोग एडिट भी कर सकते हैं। I hope दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।